Hello everyone, welcome to our channel. Uttar Pradesh GK में हमने सामान्य परिचय स्टार्ट किया था, जिसमें हमने उत्तर प्रदेश का अक्षांश देखा, उत्तर प्रदेश का देशांतर कितना, कहाँ स्थिति है उत्तर प्रदेश की, आकार कितना है और कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखे। एंड हमने उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य और किस देश के साथ सीमा साझा करता है। तो पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर जाना था उत्तर प्रदेश के ज़िले और उत्तर प्रदेश के मंडल के बारे में। कितने मंडल हैं उत्तर प्रदेश में? टोटल 18 मंडल देखे हमने। और कितने ज़िले थे? 75 ज़िले थे। तो यहाँ पर हमने एक चार्ट बनाया है, उस चार्ट की हेल्प से यहाँ पर आपको 18 मंडल और 75 जिलों को याद कराने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ लखनऊ से। तो देखिए आपको तीन ये मंडल जो लखनऊ, कानपुर और मेरठ हैं, ये तीनों मंडल आपको ध्यान रखने हैं। क्योंकि क्यों ये ध्यान रखने हैं? क्योंकि जो ये तीनों मंडल हैं, ये तीनों मंडल क्या हैं? बड़े मंडल हैं, लखनऊ, कानपुर और मेरठ। तो तीनों मंडल ध्यान रखने हैं, लखनऊ, कानपुर और मेरठ, क्योंकि इनमें छः छः जिले आते हैं। लखनऊ में कितने जिले आते हैं? छः। कानपुर में कितने जिले आते हैं? छः। और मेरठ में कितने जिले आते हैं? छः। तो इन तीनों को आपको ध्यान रखना है। छः छः जिले अब कौन से हैं? लखनऊ की बात करें तो लखनऊ में लखनऊ आता है, उन्नाव आता है, रायबरेली आता है, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी। तो क्या क्या आता है रिपीट कीजिए। लखनऊ में लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी। लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी। वहीं कानपुर की बात करें तो कानपुर में कानपुर नगर और कानपुर देहात आता है। उसके बाद इटावा आता है, इटावा के बाद फर्रुखाबाद, फर्रुखा के बाद आपका कन्नौज जिसको इत्र नगरी बोला जाता है, एंड फिर औरैया। तो छह जिले आते हैं कानपुर में, रिपीट कीजिए इनको, कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद, कन्नौज और औरैया। कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद, कन्नौज और औरैया। उसके बाद फिर मेरठ मंडल आता है। मेरठ मंडल में भी कितने जिले आते हैं? छः जिले। कौन कौन से जिले आते हैं? मेरठ आता है, बुलंदशहर आता है, गाजियाबाद आता है, गौतम बुद्ध नगर, बागपत और ये नया जिला बनाया था हापुड़, तो ये भी इसी में आता है। हापुड़ किससे अलग हुआ था? ये जिला गाजियाबाद से अलग होकर हापुड़ बनाया था। तो रिपीट कीजिए एक बार, मेरठ में क्या कहते हैं? मेरठ आता है, बुलंदशहर आता है, गाजियाबाद आता है, गौतम बुद्ध नगर आता है, बागपत आता है और हापुड़ आता है। तो ये ध्यान रखना है। मेरठ में कितने आते हैं? छः आते हैं। मेरठ, बुलंदशहर, गाजियाबाद, और आपका बागपत, गौतम बुद्ध नगर और हापुड़। तो यहाँ पर हमने लखनऊ, कानपुर और मेरठ देखे। लखनऊ में छः देखे, छः जिले कौन कौन से? लखनऊ देखा, उन्नाव देखा, रायबरेली देखा, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी। कानपुर में कानपुर नगर, कानपुर देहात, औरैया, कन्नौज, फर्रुखाबाद और इटावा देखे। मेरठ मंडल में हमने मेरठ देखा, गाजियाबाद देखा, बुलंदशहर देखा, यहाँ पर आपका हापुड़ देखा, गौतम बुद्ध नगर देखा और बागपत देखा। तो अब आगे चलते हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं पाँच पाँच किसमें हैं। तो पाँच किसमें आते हैं? अयोध्या में आते हैं और आपके मुरादाबाद में आते हैं। पाँच वाले भी आपको ध्यान रखने हैं, पाँच किस किसमें आते हैं? अयोध्या और मुरादाबाद में। तो पहले यहाँ पर हम अयोध्या देख लेते हैं। अयोध्या में कौन कौन से जिले आते हैं? अयोध्या में अयोध्या आता है, सुल्तानपुर आता है, बाराबंकी आता है, अमेठी आता है और अंबेडकर नगर आता है। ये पाँचों ध्यान रखना है। अयोध्या में क्या क्या आता है? अयोध्या आता है, सुल्तानपुर आता है, बाराबंकी आता है, अमेठी आता है और अंबेडकर नगर आता है। एक बार फिर से रिपीट कीजिए, अयोध्या में क्या आएगा? अयोध्या आएगा, सुल्तानपुर आएगा, बाराबंकी आएगा, अमेठी आएगा और अंबेडकर नगर आएगा। मुरादाबाद की बात करें, मुरादाबाद यहाँ के मोहम्मद शमी हैं, जिनको अभी हाल ही में क्या मिला है? अर्जुन पुरस्कार मिला है। 9 जनवरी को इनको अर्जुन पुरस्कार मिला था। तो देखते हैं मुरादाबाद में क्या क्या आता है। मुरादाबाद में मुरादाबाद आता है, रामपुर आता है, बिजनौर आता है, अमरोहा आता है और संभल आता है। तो ये पाँचों ध्यान रखना है। मुरादाबाद में क्या आता है? मुरादाबाद आता है, रामपुर, बिजनौर, आपका अमरोहा और संभल, ये पाँचों जिले किसमें आते हैं? आपके मुरादाबाद में आते हैं। रिपीट कीजिए, मुरादाबाद में क्या आएगा? मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल आते हैं। तो यहाँ पर हमने पहले छः छः वाले देखे जिसमें छः जिले थे, तीन मंडल थे, और पाँच पाँच वाले हमने दो देखे जिसमें कितने मंडल थे? अ, दो मंडल में पाँच पाँच जिले थे। वो कौन कौन सा था? अयोध्या आपका और मुरादाबाद। मुरादाबाद की क्या फेमस है? दाल फेमस है, तो मुरादाबादी दाल फेमस है। तो याद रखना मुरादाबाद में क्या क्या आता है? मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल। तो ये पाँचों इसमें आते हैं। अब देखते हैं हम यहाँ पर चार चार वाले, चार चार वाले आपको यहाँ अलीगढ़ देखने को मिलेगा, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर, देवीपाटन, बरेली और आपका यहाँ पर प्रयागराज और चित्रकूट। आपको ये चार चार वाले देखने को मिलेंगे। तो देवीपाटन जो कि कहाँ पर है? गोंडा में है। तो यहाँ गोंडा ध्यान रखना है क्योंकि ये कोई जिला नहीं है, तो ये गोंडा के अंदर ही है, क्योंकि गोंडा का मुख्यालय कहाँ है? देवी पाटन में है। ठीक है, तो अब देख लेते हैं हम यहाँ पर अलीगढ़ से। अलीगढ़ में क्या क्या आता है? अलीगढ़ में एटा आता है, अलीगढ़ आता है, खुद हाथरस आता है और कासगंज आता है।
अलीगढ़ में क्या क्या आता है? अलीगढ़ में अलीगढ़ आता है, एटा आता है, कासगंज आता है और हाथरस आता है। ध्यान रखना है अलीगढ़ में क्या आता है? अलीगढ़, कासगंज और आपका हाथरस और एटा आता है। उसके बाद आगरा की बात करें तो आगरा ताजमहल के लिए फेमस है और आगरा में क्या क्या आता है? आगरा आता है और आगरा के पड़ोस में ही मथुरा है, मथुरा आएगा, फिरोजाबाद आएगा और मैनपुरी आएगा। तो ध्यान रखना है आगरा में क्या क्या आता है? आगरा आएगा, मथुरा आएगा, फिरोजाबाद आएगा और मैनपुरी आएगा। एक बार रिपीट कीजिए, आगरा में क्या क्या आएगा? आगरा आएगा, मथुरा आएगा, मैनपुरी आएगा और आपका यहाँ पर फिरोजाबाद आएगा। उसके बाद आगे बढ़े हैं वाराणसी। वाराणसी की बात करें तो वाराणसी में क्या आएगा? खुद वाराणसी आएगा, जौनपुर आएगा, गाजीपुर आएगा और चंदौली आएगा। वाराणसी में क्या क्या आता है? वाराणसी आएगा, आपका जौनपुर आएगा, गाजीपुर और चंदौली। वाराणसी में क्या क्या आएगा? वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर और चंदौली। उसके बाद गोरखपुर की बात करें तो गोरखपुर में क्या आएगा? ये लोकसभा क्षेत्र था किनका, जो सीएम योगी आदित्यनाथ है उनका। तो गोरखपुर में गोरखपुर आएगा, गोरखपुर से लगा महाराजगंज आएगा, देवरिया आएगा और कुशीनगर आएगा। क्या क्या आएगा? कुशीनगर, देवरिया, महाराजगंज और गोरखपुर। देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज और गोरखपुर, ये चारों किस्म आएंगे गोरखपुर में। उसके बाद देवी पाटन की बात की जाए तो देवी पाटन में क्या क्या आएगा, जो कि गोंडा में है। तो गोंडा आएगा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच। क्या क्या आएगा? गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच। देवी पाटन में कौन कौन आएगा? गोंडा आएगा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच। तो ये याद रखना है देवी पाटन में। उसके बाद बरेली की बात करें तो बरेली में क्या आएगा? बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत। तो ये तराई वाले क्षेत्र की बात हो रही है, तो बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत, तो चारों याद रखने हैं बरेली के। बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत। बरेली में कौन कौन आएगा? रिपीट कीजिए, बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर और पीलीभीत। उसके बाद बात करें प्रयागराज की, तो प्रयागराज में क्या कहेगा? प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। क्या कहेगा प्रयागराज में? प्रयागराज, आपका प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। प्रयागराज में क्या आएगा? प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। उसके बाद चित्रकूट की बात करें, ये चित्रकूट धाम है। चित्रकूट की बात करें, चित्रकूट धाम में क्या क्या आएगा? आपका चित्रकूट आएगा, बांदा आएगा, हमीरपुर आएगा और महोबा आएगा। ये कहाँ पर लाई करता है? ये नीचे झांसी की तरफ लाई करते हैं पार्ट, एमपी से अपनी बॉर्डर साझा करते हैं। चित्रकूट धाम में क्या क्या आएगा? चित्रकूट आएगा, बांदा आएगा, हमीरपुर आएगा, महोबा आएगा। रिपीट कीजिए, महोबा, हमीरपुर, बांदा और चित्रकूट। ये किस में आएंगे? चित्रकूट में।
अब हम यहाँ पर तीन तीन वाले देख लेते हैं। अब तक हमने तीन छः छः वाले देखे, छः छः जिले वाले, दो पाँच पाँच वाले देखे, कितने हुए पाँच, और फिर चार चार वाले देखे हमने कितने यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ देखे तो टोटल कितने हो गए तेरह, और बचते कितने हमारे पास पाँच। तो अब देखते हैं हम यहाँ पर तीन तीन वाले, तो तीन तीन वालों में मिर्जापुर आएगा। मिर्जापुर में कौन कौन से जिले आते हैं? मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही। मिर्जापुर में क्या क्या आते हैं? मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही। रिपीट कीजिए, मिर्जापुर में मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही। उसके बाद हम देखते हैं फिर आजमगढ़। आजमगढ़ में कौन कौन आएगा? आजमगढ़, मऊ और बलिया। आजमगढ़ में कौन कौन आएगा? आजमगढ़, मऊ और बलिया। इसमें तीन आते हैं आजमगढ़ में, आजमगढ़, मऊ और बलिया। बलिया अपनी सीमा किससे लगाता है? बिहार से। और उत्तर प्रदेश का क्या है? पूर्वी छोर क्या है? बलिया है। तो आजमगढ़ में आजमगढ़, मऊ और बलिया। फिर बात करें बस्ती की, तो बस्ती में कौन कौन आएगा? बस्ती आएगा, सिद्धार्थ नगर आएगा और संत कबीर नगर आएगा। बस्ती में क्या आएगा? बस्ती आएगा, सिद्धार्थ नगर आएगा और संत कबीर नगर आएगा। उसके बाद झांसी की बात करें तो झांसी में झांसी आएगा, ललितपुर आएगा और जालौन आएगा। क्या क्या आएगा झांसी में? झांसी, ललितपुर और जालौन। और उसके बाद हमारा लास्ट बचता है सहारनपुर, जो कि सबसे ऊपर है, जो उत्तरी छोर है उत्तर प्रदेश का, वो सहारनपुर ही है। सहारनपुर में सहारनपुर आएगा, मुजफ्फरनगर आएगा और शामली आएगा। क्या क्या आएगा सहारनपुर में? सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली आएगा। क्या क्या आएगा सहारनपुर में? सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली। तो यहाँ पर हमने टोटल कितने मंडल पढ़े? अठारह मंडल। एक बार इनको स्पीड से रिवाइज कर लेते हैं। लखनऊ हमने तीन देखे, छः छः वाले, छः छः जिले वाले, जिसमें हमने देखा लखनऊ, कानपुर और मेरठ। लखनऊ में क्या क्या आता था? लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई और लखीमपुर खीरी। उसके बाद कानपुर में देखा कानपुर नगर, कानपुर देहात और आपका कन्नौज, कन्नौज, औरैया, फर्रुखाबाद और इटावा। मेरठ में आपका मेरठ आएगा, बुलंदशहर आएगा, गाजियाबाद आएगा, गौतम बुद्ध नगर आएगा, हापुड़ आएगा और आपका बागपत आएगा। तो छः छः के बाद हम फिर पाँच पाँच वालों की तरफ चले थे। पाँच पाँच वालों में दो हैं, अयोध्या और आपका मुरादाबाद। अयोध्या में क्या क्या आएगा देख लीजिए, अयोध्या, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी और अंबेडकर नगर। फिर मुरादाबाद बताया था हमने, मुरादाबाद में मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल आएगा। फिर चार चार वाले देखे, अलीगढ़, अलीगढ़ में अलीगढ़, एटा, हाथरस, कासगंज। उसके बाद आगरा देखा, आगरा में हमने आगरा, मथुरा, मैनपुरी और फिरोजाबाद देखा।
वाराणसी में वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर और चंदौली देखा। उसके बाद गोरखपुर, गोरखपुर में हमने देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज और वाराणसी गोरखपुर देखा। फिर देवीपाटन, देवीपाटन जो कि गोंडा में है, हमने गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच देखे। फिर बरेली, बरेली में पीलीभीत, शाहजहाँपुर, बदायूं और बरेली और प्रयागराज देखा। प्रयागराज में कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़ और प्रयागराज। फिर चित्रकूट धाम देखा, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर और महोबा। उसके बाद तीन तीन वाले देखे हमने, जिसमें मिर्जापुर, मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही देखा। फिर आजमगढ़, आजमगढ़, मऊ, बलिया, बस्ती में बस्ती, सिद्धार्थनगर और संत कबीर नगर, झांसी में झांसी, ललितपुर और जालौन और सहारनपुर में सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली देखे। तो ये थे हमारे टोटल 18 मंडल। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, have a good day.